छात्रों, आज हम Radcliff Brown के बारे में अध्ययन करेंगे। ए आर Radcliff Brown अंग्रेज़ सामाजिक मानवशास्त्री थे। उन्होंने संरचनात्मक प्रकार्यात्मक सिद्धांत के बारे में बताया। वे इमाइल दुर्खिम से प्रभावित थे, जबकि Evans Pritchard, Meyer Fortes, C Levi Strauss पर Radcliff Brown का गहरा प्रभाव था। Radcliff Brown का जन्म 17 जनवरी 1881 में बर्मिंघम, यूनाइटेड किंगडम में हुआ था। वे 1906 से 1908 के बीच अंडमान आइसलैंड में रहे। यहाँ रहकर Radcliff Brown ने अपना पहला फील्ड वर्क पूर्ण किया और उनको ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज में फेलोशिप प्राप्त हुई। इस अनुसंधान, जिसमें 1922 में उनके classical monograph the Andaman Islands का प्रकाशन हुआ। 1910 से 12 के बीच पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने किनशिप एंड फैमिली ऑर्गेनाइजेशन पर ध्यान केंद्रित किया। 1916 में टोंगा राज्य के शिक्षा निदेशक बने। 1921 से 25 के बीच केपटाउन विश्वविद्यालय में सामाजिक मानवशास्त्र के प्रोफेसर के रूप में कार्य किया। यहाँ उन्होंने school of African life and languages की स्थापना की। 1925 से 31 में Radcliff Brown ने सैद्धांतिक एवं व्यावहारिक मानवशास्त्र में अनुसंधान से संबंधित एक शिक्षण कार्यक्रम प्रस्तुत किया। The social organisation of Australian tribes 1931 में इसका परंपरागत सूत्रीकरण और अनुप्रयोग किया। उन्नीस में Radcliff Brown वापस इंग्लैंड आए और 1937 से 46 तक ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में अपनी रिटायरमेंट की आयु तक कार्य करते रहे। 1955 में लंदन में उनकी मृत्यु हो गई। Radcliff Brown ने सामाजिक संरचना को परिभाषित करते हुए लिखा है कि सामाजिक संरचना में सामाजिक गतिविधियों के उन पहलुओं को स्वीकार किया जा सकता है जो स्वीकृत सामाजिक नियम या मानदंडों के अनुरूप हों। ये मानदंड समाज के सदस्यों को सामाजिक रूप से उपयोगी गतिविधियों के लिए बाध्य करते हैं। Radcliff Brown ने नातेदारी, विवाह, भाषा, रीति रिवाज, व्यवसाय, भूमि अधिग्रहण आदि पर डाटा संग्रहण, विश्लेषण एवं संश्लेषण किया।
ब्रिटिश मानवशास्त्री Radcliff Brown ने संरचनात्मक प्रकार्यवादी विचार को जन्म दिया। उन्होंने संस्कृति की पूर्णता के बजाय समाज, सामाजिक ढांचे के अध्ययन पर अपना ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने तर्क दिया कि समाज एक अवयवी रचना है। यह अंतर संबंधी भागों से निर्मित है तथा किसी भी भाग का कार्य सामाजिक शैली की कार्यशीलता को बनाए रखना है। Radcliff Brown ने सामाजिक घटनाओं को अनुकूलन और तत्वों के एकीकरण की स्थायी प्रणाली के रूप में समझाने का प्रयास किया। सामाजिक संरचना व्यक्तियों की व्यवस्था है और सामाजिक संगठन गतिविधियों की व्यवस्था है। इस प्रकार सामाजिक जीवन प्रकार्यात्मक रूप से सुसंगत अन्योन्याश्रित तत्वों की सक्रियता है। उनके अध्ययन विषय निम्नलिखित थे। पहला, ऑस्ट्रेलियन एबओरिजिनल पीपल। दूसरा, सोशल स्ट्रक्चर। तीसरा, अंडमानीज। चौथा, कल्चर। पांचवा, structure and function in primitive society उन्नीस सौ बावन। छठा, मेथड्स इन सोशल एंथ्रोपोलॉजी उन्नीस सौ अट्ठावन। African system of kinship and marriage 1950 उनके निबंधों का एक संग्रह है जो अफ्रीकी अध्ययन में मील का पत्थर साबित हुआ।